Hello friends, my name is Yogesh. मैं आज बहुत खुश हूँ क्योंकि ये बताने के लिए हमारे पास ऐसा बच्चा है जो इंडिया का इंडिया का नंबर वन Mind Power का बच्चा है। यस, उसने एक ही दिन में आंखें बंद करके वो रीडिंग किया, आंखें बंद करके थर्ड आई जिसने एक्टिवेशन किया है। और मैं काफ़ी खुश हुए बताने के लिए उनके मम्मी, उनके दीदी वो खुद बहुत खुश है, ये चीज़ें वो सीखे। तो हम यहाँ पे लाइव आ रहे हैं, तो मैं चाहूँगा ये वीडियो को आप कंप्लीटली देखिए, लाइफ बदल जाएगी आपकी और ज़िंदगी बदल जाएगी थर्ड एक्टिवेशन करके। देखिए। हेलो फ्रेंड्स, आज आ, मैं योगेश सभी का स्वागत करता हूं। आज जो है हमारे साथ ऐसे स्टूडेंट है जिन्होंने फर्स्ट दिन में ही, यस फर्स्ट दिन में ही आंखें बंद करके उनको दिखाई दिया और हमारा जो अमेजिंग प्रोग्राम है थर्टी डेज का वो अभी एंजॉय कर रहे हैं। हमारे साथ मैं चाहूंगा कि आप इनका स्वागत जोरदार क्लैप से कीजिए क्योंकि इनका नाम काफी जबरदस्त है। यस, मैंने पहली बार सुना तो I was की कितना ब्यूटीफुल नाम है। और मैं चाहूंगा कि जोरदार क्लैप बजा के इनका स्वागत करते हमारे साथ है GRANTH. Okay, so Granth, welcome to you in this interview के आपका मैं स्वागत करता हूँ। और uh, मुझे काफी खुशी हो रही है कि आप जो है लाइव आए हो और हमें कुछ बताओगे आपके बारे में और uh, क्या क्या एक्सपीरियंस आए थर्ड एक्टिवेशन का, ये हम सुनना चाहेंगे। उनके मम्मी भी साथ है, उनके दीदी भी उनके साथ है, ईश्वरी। ओके, ये दोनों भी स्टूडेंट हमारे थर्ड एक्टिवेशन का कोर्स कर रहे हैं। सो, GRANTH, आप कहाँ से हो, आपका पूरा नाम क्या है, आप कौन से स्टैंडर्ड में हो? ईश्वरी, आप भी बोलना है तो आप खुद के बारे में थोड़ा सा बताइए सभी को।
मेरा नाम GRANTH अमरजीत दिल्लीकर है, मैं पुणे से हूँ।
यस, अरे वाह,
मैं सिक्स
सिक्स स्टैंडर्ड में हो, ओके नाइस। और आपकी दीदी, उनका नाम क्या है?
मेरा नाम ईश्वरी कौशिक चौहान है, मैं पुणे से हूँ।
हाँ,
मैं भी।
सिक्स स्टैंडर्ड में है। ओके, दोनों भाई बहन जो है सिक्स स्टैंडर्ड में हो, पुणे से है। ओके, सो GRANTH, अभी आपका कौन सा डे चालू है, आप कौन सा दिन थर्ड एक्टिवेशन का देख रहे हो? अभी कौन सा डे चालू है आज? इलेवन चालू है, ग्रेट। सो उनके मम्मी भी साथ है। मैम welcome, आपका भी मैं स्वागत करता हूँ। मैम आप बताइए, आपको कैसे पता चला मिड ब्रेन के बारे में, थर्ड एक्टिवेशन के बारे में आपको किसने बताया था, तो कैसे पता चला?
लंदन में थी फिफ्टीन ईयर बैक, तो मैंने वहां पे एक शो में देखा, ये कोर्स देखा था और मैं इतना इम्प्रेस हुई तभी।
या अच्छा, ओके
फिर तभी GRANTH नहीं हुआ, मैंने माइंड में रखा था कि जब बच्चे होंगे तो इनको ये कोर्स दूंगी जरूर।
ओके,
तो एक पंद्रह पहले मेरी बहन है, उसकी बेटी है तपस्या करके, उसने ये कोर्स ज्वाइन किया था, लिंक उसने मुझे भेजी, मैं मैंने वो देखा तो बहुत अच्छा लगा और आपका जो बोलने का स्टाइल है वो बहुत पसंद आ गया।
अरे वाह, हाँ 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 हाँ, बरोबर, यस यस यस, या <laughs> अरे वाह, नाइस,
सोचा नहीं अभी ज्वाइन ही करते।
हाँ हाँ, ओके,
और उसमें बहुत मुझे देखा, तपस्या में बहुत इम्प्रूवमेंट देखा, बहुत अच्छा लगा ये।
इम्प्रूवमेंट बहुत अच्छा लगा, नाइस नाइस। सो हमारा कोर्स काफ़ी इम्प्रूवमेंट है क्योंकि उसका जो बेस है वो Meditation है, ध्यान है, और ध्यान से मुझे लगता है कि बच्चों के लिए uh, काफ़ी फायदेमंद है क्योंकि एक प्रॉपर Meditation होना ज़रूरी है। सो, अभी आप एंजॉय कर रहे हैं सेशंस को और अभी आप जो कर रहे हो, मैम आप मुझे सच में बताइए, जब आपने पहली बार देखा या फिर सुना था, या पहली बार जहाँ पे आपने पहली बार देखा वहां पे आपको यकीन हुआ कि ये सच में काम करेगा या फिर ऐसे आंखें बंद करके कैसे दिखता है, आपको विश्वास था ये पॉसिबल है? <laughs>
इतना नहीं लगा मुझे कि हो सकता है, पर अभी GRANTH देख रही हूँ तो बहुत यकीन आ गया और बच्चे भी इतना इंटरेस्ट से कर रहे हैं, अच्छा लग रहा है बहुत।
या ओके। सो अभी मैम जो है थर्टी डेज का हमारा कोर्स है वो कर रहे हैं, GRANTH है, ईश्वरी है, वो साथ में करते हैं और काफी सारी चीजें बताती कि GRANTH ने ये किया है, ईश्वरी ने वो किया है। और मुझे भी काफी अच्छा लगता है जब मैं GRANTH को हर कोई चीज बताता हूँ वो पूरा कर लेता है, और ईश्वरी भी अभी कर रही है, उसको भी दिखाई दे रहा है, उसका जो परफॉर्मेंस है अभी दिन भर दिन बढ़ रहा है। सो, अभी आ, आप मुझे बताइए मैम, अभी ये प्रोसेस जब कर रहे हैं थर्टी डेज का, तो ऐसा क्या आपको अच्छा लगा, या फिर बच्चे भी बता सकते हैं, GRANTH आप भी बताओ, इसमें से आपके कौन से ऐसे चीजें हैं जो आपको काफी पसंद आते हैं, ऐसे क्या क्या चीजें हमारे कोर्स में आपको वो चीज काफी पसंद है, क्या क्या है?
करने की वजह से मेरा अभी रीडिंग स्पीड बहुत बढ़ गया है, राइटिंग स्पीड भी बहुत बढ़ गया।
ओके, रीडिंग बढ़ गया है। और ये वीडियो कोर्स में आपको क्या अच्छा लगता है? जैसे हमारे डांस लेते हैं हम, Meditation लेते हैं, या फिर ब्रेन एक्सरसाइज होती है, या जो भी एक्टिविटीज होती है, पजल्स होते हैं, या फिर हम डिफरेंट डिफरेंट चीजें करते हैं, त्राटक करते हैं, आई एक्सरसाइज करते हैं, तो इसमें से आपको क्या अच्छा लगता है? क्या क्या आई एक्सरसाइज अच्छी लगती है?
Eye exercise.
ओके ओके। सो GRANTH जो है आंखें बंद करके उसको फर्स्ट दिन में ही दिखाई दिया और उसमें अभी काफी ट्रिमेंडस चेंज है, वो अभी रीडिंग कर सकता है आंखें बंद करके और उसको एक आंख ही मिल गई है। सो, हम यहाँ पे लाइव देखना चाहेंगे, हम आंखें बंद करके वो कैसे देखता है। मैम एक छोटा सा हम प्रैक्टिकल करेंगे GRANTH का, उसकी ब्लाइंड फोल्ड एक्टिविटी करके। हाँ चलो, आप आंखों पे पट्टी बांधिए और सभी को दिखाइए यहाँ पे कि कैसे आप आंखें बंद करके चीजों को रिकॉग्नाइज करते हैं।
Yes sir.
अरे वाह, आपने तो स्पेशल उसको स्ट्रिप भी लाया है, ब्लाइंड फोल्ड भी लाया है, वेरी नाइस। ओके, ये घर पे कर रहे हैं तो हम काफी बच्चे हैंडकरचीफ का यूज करते हैं या फिर ब्लाइंड फोल्ड, पट्टी, रुमाल, ऐसे अलग अलग चीजें करते हैं। सो, GRANTH आपको नीचे से नहीं दिख रहा है, नीचे से दिख रहा है, आप अंदर से आंखें बंद करें।
No sir. No sir.
Okay, आंखें अंदर से बंद रखनी है, झूठ नहीं बोलना है, सत्य बोलना है। मैम उनके हाथ में कुछ तो भी दीजिए, GRANTH के हाथ में कुछ है रिकॉग्निशन के लिए, क्या है आपके पास?
सो, सभी यहाँ पे देखिए, घर बैठे ये चीजें आप सीख के ऐसे बच्चों को डेवलप कर सकते हैं, उनके लाइफ में एक बहुत बड़ा एक मिरेकल चेंज, उनके लाइफ में एक मैजिकल चेंज क्रिएट कर सकते हैं। सो, क्या बताया आपने, हमें भी दिखाई है मैम, क्या है उसके हाथ में दिया है हमें, या फिर थोड़ा सा कैमरा डाउन कीजिए। Okay okay great, nice nice, okay. अभी GRANTH ये बोलो क्या है?
सर इधर एक लड़का बैठा है, उसने ग्रीन कलर का शर्ट है, एक पैंट और व्हाइट कलर की, रेड बकेट है, ट्री है और छोटे छोटे ऐसे पर्वत है, ऊपर फाइव ऊपर पांच पक्षी उड़ रहे हैं सर।
यस, हाँ हाँ, यस, पांच पक्षी उड़ रहे, वाह वेरी नाइस। दिखाओ दिखाओ सभी को दिखाओ, अभी मैम दिखाइए सभी को। ओके, पांच पक्षी उड़ रहे, बैठा है, ट्री है, very good very good. Ma'am आप बताइए, आपने ये पहले दिखाया था कि अभी निकाला आपने? लोग सोचेंगे कि प्री प्लान होगा, पहले उसको दिखाया होगा, अभी तुझे ये बोलना है, ऐसा कुछ है?
नहीं अभी नहीं, अभी निकाला सर।
अभी निकाला है, ओके, हाँ हाँ।
बुक के पास
सो जो पेरेंट्स, हाँ
आप दूसरा कौन सा पिक्चर बता सकते हैं सर, वैसे कुछ नहीं।
हाँ हाँ, आ, चलो आ, अभी क्या करते हैं, आप मुझे जो है बेटा आ, पेज नंबर ट्वेल्व निकाल सकते हो? ट्वेल्व पेज नंबर क्या है? ट्वेल्व पेज नंबर दिखाओ। चलो मैं मन में एक ये लेता हूँ, यानी मन में मैंने एक नंबर लिया ट्वेल्व पेज नंबर का, देखते हैं वो निकालता है क्या।
निकाला सर।
ओके दिखाइए twelve page number.
Sir वहाँ पे मगरमच्छ भी है, फल है,
Okay nice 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 nice, okay twelve page number, हाँ ट्वेल्व है, great.
भी है
So very nice, very good. Okay मैं चाहूंगा कि सभी लोग जो है GRANTH को अप्रिशिएट करें, क्लैप बजाइए, वेरी नाइस, वाह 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 वाह। सो,
सर सर वो भी बोल रहा है, वो
हाँ हाँ बोलिए,
पेज पे जो पिक्चर है वो भी बता रहा है।
बता रहा है, बताओ क्या क्या है।
सर, वहाँ मगरमच्छ है,
मगरमच्छ है, ओके,
दो गिरे हुए हैं।
यस
यहाँ पे एक पेज के ऊपर एक रेड कलर का पहना हुआ लड़का है, एक पैंट है उसकी हाफ पैंट है, एक व्हाइट ऊपर ब्लैक कलर के स्पॉट्स है सर।
यस, हाँ, अरे वाह, नाइस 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 नाइस, वाह ग्रेट, अरे वाह सभी चीजें उसने बता दिया, अरे वाह वो बच्चा भी बता दिया, ग्रेट ग्रेट। सो काफी डेवलपमेंट है,
सर ऊपर एक मगरमच्छ।
मगरमच्छ है, ओके नाइस। मैम काफी लोग ऐसे भी वीडियोस है यूट्यूब पे, या फिर लोग कहते हैं कि सच में आ, सच है क्या, या फिर डाउट लेते हैं कि नीचे से बच्चों को दिखता है। सो, आपको लगता है आपका बेटा झूठ बोल रहा है या सच में ये आंखें बंद करके देखता है? आपका क्या अनुभव है इसके बारे में?
तो बच्चा नहीं, झूठ तो नहीं है सर, ये मैं रोज एक्सपीरियंस ले रही हूँ उसका, और इम्प्रूवमेंट बहुत है इसमें, क्योंकि इलेवेंथ डे तक मैं आ गई।
यस, इम्प्रूवमेंट है तो मैं यस।
<laughs>
<laughs> सो हमारा जो लाइव है वो थर्टी डेज का हम कंडक्ट कर रहे हैं आपके घर पे सिखाने के बाद, और ग्यारह दिन में ये सभी रिजल्ट है, इलेवन डेज में है। सो मैम, आपने ग्यारह दिनों में GRANTH में ऐसे क्या क्या बदलाव देखे, क्या क्या चेंज देखे? GRANTH आप निकाल सकते हो, ब्लाइंड जो भी आपकी स्ट्रिप है निकाल।
फोर्थ डे था सर, फोर्थ डे था।
हाँ हाँ
अ, तभी मैंने उसको पूछा था कि टीवी पे देख बेटा कुछ है क्या, टीवी पे दिख रहा है क्या, दिख रहा है क्या?
हाँ हाँ
तो टीवी का साउंड म्यूट किया मैंने और चैनल लगा दिया, तो उसमें पूरा डिस्कवरी चैनल था, उसमें जो भी था उसने बता दिया कौन से थे।
यस हाँ यस
एक आदमी था जिसने स्पेक्स पहना था, वो उसने बता दिया, दूर से टच भी नहीं किया टीवी को, और ऐसे ही उसने बता दिया।
यस,
फोर्थ डे था तभी।
फोर्थ डे में, ओके, वो टीवी भी आंखें बंद करके देख रहा था। Great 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 great.
हाँ, टच भी टच नहीं, नहीं बता रहा था वो।
टच भी नहीं किया, सेंस का भी यूज नहीं किया, डायरेक्टली वो आंखें के सामने उसको सभी चीजें दिखाई दे रही थी। वाह, वेरी नाइस। और अभी ये चीजें आपका ग्यारह ही दिन सेशन है, आ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ग्यारह दिन बच्चे अगर Meditation करें, प्रॉपर हायर एनर्जी ले, तो उनमें काफी सारे बदलाव आते हैं, या उनका स्वभाव में, जैसे टीवी मोबाइल हो सकता है, गुस्सा हो सकता है, स्टडी के प्रॉब्लम हो सकते हैं, रीडिंग हो सकता है, राइटिंग हो सकता है, कुछ भी, या फिर जैसे टाइम मैनेजमेंट है, सुबह जल्दी उठना है, ये ये या फिर स्वभाव में बदलाव है, पहले यानी चिड़चिड़ करता था, सुनता नहीं था, अभी बातें सुनता है, ऐसे जो भी है। अभी ग्यारह ही दिन है, I know कि ये काफी कम है, क्योंकि Meditation एक ऐसा अनुभव है कि जहाँ पे हमें लंबे समय तक उसको करना होता है और डीपली जाके वो सभी बदलाव आते हैं। तो ग्यारह दिन आप घर पे हो, ऐसे कोई बदलाव है आ, इसमें आ, GRANTH में जहाँ पे आपको दिखाई?
हाँ, उसका जो था ना, उसको था ना, वो जल्दी से चिढ़ जाता था,
यस, हाँ हाँ हाँ
कोई बोले जल्दी से चिढ़ जाता था। अभी वो थोड़ा कम है। मेरा भाई भी परसों बोला कि इसका थोड़ा गुस्सा कंट्रोल में आ गया है, इतना नहीं चिढ़ रहा है।
हाँ, गुस्सा, यस यस यस, यानी गुस्सा कम हुआ है, रीडिंग भी इम्प्रूव हुआ है।
और रीडिंग में हुआ है।
ओके, मैंने आपके फॉलोअप में सुना था कि वो बोल रहा था मुझे रीडिंग का स्पीड बढ़ गया। आप निकाल सकते हो बेटा, पट्टी जो है निकाल लो, ब्लाइंड फोल्ड जो है स्ट्रिप निकाल लो। Yes yes yes. सो आपकी स्कूल में ये एक्टिविटी करके दिखानी है। अभी आपका स्कूल ओपन हो जाएगा ना, तब मैं कहता हूँ कि आप ये चीजें करोगे ना स्कूल में, तो टीचर आपको काफी अप्रिशिएट करेंगे, ये कहाँ से तू सीख के आया है, ऐसे मैजिकल चीजें करता है। मैं बच्चों को यही कहना चाहूंगा, ये जो टैलेंट आपने जो स्किल डेवलप किया है, इसको रोको मत, इसको एक्सप्लोज करना सीखना है। एक्सप्लोजन। मैं तीन बातें हमेशा बताता हूँ पेरेंट्स के लिए। पहला है, बच्चों की स्किल को आइडेंटिफाई करो, जो भी आई है, नई है और बेटर है और उसका अच्छा उसका प्रोग्रेस भी है, उस स्किल को क्या करो, एक्सप्लोजन करो। एक्सप्लोजन यानी क्या, कि आपको मौका मिले वहां पे दिखाओ। ओके, जैसे कोई मेहमान आए उनको आप दिखा सकते हैं, स्कूल्स में या कोई ट्यूशंस में, वहां पे आप अपना नॉलेज, अपना जो टैलेंट है आंखें बंद करके वो दिखाओ। ओके, सो क्या होगा उससे? उससे क्या होगा, एक चीज होगी कि आपका जो है एक आत्मविश्वास बढ़ेगा। यस, मैं कुछ अलग हूँ, मेरा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। और मैं मैंने आपको शायद I don't know, मैंने एक वीडियो भेजा था, मैं इस वीडियो में अभी दिखा रहा हूँ। जैसे देखो हमारे फ्रेंड्स, यहाँ पे सचिन तेंदुलकर है। ओके, आप देखो हमारे फ्रेंड्स इस चीज का क्या हो सकता है। सचिन तेंदुलकर है और यहाँ पे ये जो बच्चा है वो रूबी जो क्यूब होता है ना, रूबिक क्यूब, वो सॉल्व कर रहा है। और वो सचिन तेंदुलकर कह रहे हैं कि ये देखो कितना मिरेकल्स है और मैं इससे सीखना चाहूंगा।
I'm here with Ayman Kohli, and you guys know what this is, Rubik's Cube. So I'm going to scramble this and give it to him. He's going to solve this blindfolded. Let's try it. Come on, Ayman. Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Okay. This is what I'm gonna do. Okay.
Okay.
There we go.
I'll memorize it for some time.
You take your time. You're on camera. By the way, just for your knowledge, he's a Guinness record holder. An Indian guy. You're all proud of him. That's shocking. That's shocking. Unbelievable this is.
Thank you.
<laughs> Look at this. Well done.
Thank you.
His next challenge is to teach me.
So so, उसका वीडियो शूट किया और वो पूरे उनके इंस्टाग्राम में अपलोड किया, सभी यहाँ पे उन्होंने भेजा। सो, ये टैलेंट वो बच्चे ने जो दिखाया, वो गिनीज बुक रिकॉर्ड होल्डर है और आंखें बंद करके, यानी उसकी मुंडी ऐसे नीचे है लेकिन वो बंद आंखों से देख पा रहा है। सो, बच्चे के अंदर जो भी स्किल आया है वो दिखाना है। दिखाओगे तो कोई जो है वो आपको अप्रिशिएट करेगा और आपको मौका मिलेगा आपका नॉलेज जो है लोगों को दिखाने के लिए। क्योंकि क्या होता है कि आज के इस युग में आपके पास कितना ज्ञान है वो इम्पोर्टेंट नहीं है, आप उसको सामने लाना वो इम्पोर्टेंट है। ओके, जब आप दुनिया के सामने लाओगे तो लोग ऐसे भी हैं जो ढूंढ रहे हैं ऐसे टैलेंट को, जो जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो वो आपको एक अलग ही लेवल का प्लेटफॉर्म दे के आपको बना सकते हैं, बड़ा कुछ अचीवमेंट कर सकते हैं। सो, मेरे काफी स्टूडेंट है वो न्यूज में गए हैं या गिनीज बुक में गए हैं, ऐसे अलग अलग बच्चे हैं जो ये चीजें करके खुद डेवलप हो रहे हैं। सो, uh, आप मुझे बताओ uh, GRANTH, आपने ये सभी किया तो आपने क्या क्या बदलाव देखा खुद के अंदर? ध्यान जब आप कर रहे हो, ये सभी एक्सरसाइज कर रहे हो, आपको क्या क्या चेंज आया?
सर अ, मेरी अभी रीडिंग स्पीड बहुत बढ़ गई है, राइटिंग स्पीड बहुत बढ़ गई है।
स्पीड बढ़ गई है। ओके, ईश्वरी से मैं बात करना चाहूंगा। ईश्वरी, आप भी प्रैक्टिस करते हो?
मेरे को
क्या बोला?
फोन देख के मुझे
ओके ओके ठीक है, आपका आवाज थोड़ा सा ब्रेक हो रहा है। मैं ईश्वरी से बात करना चाहूंगा। ईश्वरी, आप भी Meditation करते हो है ना? आप भी प्रैक्टिस कर रहे हो? Yes yes. तो आप मुझे बताओ, अभी आपको चीजें रिकॉग्नाइज होना शुरू हो रही है। ओके, ईश्वरी को थोड़ा सा लेट एक्टिवेशन हुआ, लेकिन वो भी अभी अच्छा कर रही है। आपको अभी क्या क्या पहचानते हो? आंखें बंद करके बोलो, सभी को बोलो, आपको क्या क्या दिखाई देता है?
सर कलर्स, पिक्चर्स और कार्ड्स।
ओके, ये जम रहा है। रीडिंग अभी थोड़ा सा कम स्पीड है ना, रीडिंग नहीं आ रहा है, आ जाएगा आप डेवलप थोड़ा थोड़ा है।
थोड़ा।
ओके, लेकिन कार्स पिक्चर्स अभी आइडेंटिफाई कर रही है। Very good. तो आप मुझे दोनों बताओ, आप बड़े होके क्या बनना चाहोगे? आपको क्या बनना है बड़े होके?
सर सी I D officer की तो फिर एकदम टॉप एडवोकेट.
ओके, एडवोकेट या सी I D officer बनना है। तो ये दोनों में से सबसे पहले आपको जो बनना है वो क्या होगा? सी I D या आ, ये एडवोकेट होना है, कौन सा होना है? अगर एक ही चूज करना है तो C I D बनना है।
Sir C I D.
वाह वाह वाह, ओके नाइस। मैं हमेशा कहता हूँ कि आप जो भी बनना चाहते हो उसका गोल बनाओ। हमारा एक सेशन रहेगा थर्टींथ व फोर्टीन्थ व, उसमें हमने कहा है कि आप अपने लाइफ में जो भी बनना चाहते हो उसको लिख के रखो। लिखना जरूरी है, think it and ink it. जब आप लिखोगे ना तो क्या होगा कि आप वो सूचना ब्रह्मांड को, एनर्जी को दे रहे हो, तो उससे होगा क्या कि आप ऑटोमेटिकली आपका इंट्यूशन, आपके सिक्स सेंस, वो चीजें आपको हेल्प करेगी वो दिशा में जाने के लिए, ठीक है। सो उसको आपको लिखना है, कब बनना है, थोड़ा डिटेल में, यानी मुझे सी I D बनना है, कौन से एज में, मैं कहाँ पे अपना वर्क करूँ, कौन से प्लेस पे, जगह, वो सभी अगर आप डिटेल है वो संभावना काफी ज्यादा होती है अचीवमेंट की, क्योंकि जैसे हम सोचेंगे वैसे ही बनेंगे। ईश्वरी, आप क्या बनना चाहते हो बड़े होके?
Sir doctor.
Hari doctor. सो अभी थोड़ा स्पेसिफिक बोलना है या फिर लिखना है आपके लिए। डॉक्टर यानी कौन से doctor, M B B S, M D या एक आधा स्पेशलाइजेशन, आप क्या बनना चाहते हो वो थोड़ा सा डिटेल में लिखो। ओके, अगर डिटेल में है तो बनोगे, ठीक है। सो ये लिखना जरूरी है। आप मुझे प्रॉमिस करो कि आप अपने गोल्स अभी जो आपने बोला वो लिखोगे, पेपर पे, नोटबुक पे आपके लिखोगे?
Yes sir.
Yes, ये लिखो। और ये जो लिखना है ना, यानी वो आपके पास रखो, जैसे आपकी कोई किताब है, नोटबुक है, उसको अपने साथ रखो, या फिर उसको लिख के आप अपने घर पे भी अपना स्टडी है, वो टेबल है, वहां पे लगा सकते हो। तो उसको हमेशा देखते रहो, मैं बनना चाहता हूँ, ये चीजें मुझे मिलनी है। इससे क्या होता है कि वो अपॉर्चुनिटी उसी प्रकार का हमारा जो इंट्यूशन है, थर्ड आई है, वो हमें मदद करता है उसी दिशा में लेने के लिए। सो, यहाँ पे मैं आ, एंड करूंगा, सबसे लास्ट सवाल पूछना चाहूंगा क्योंकि अभी समय भी काफी हुआ है। जो आपने अनुभव लिया है, जो नए हैं, जो सोच रहे हैं कि हमें भी करना है लेकिन डाउट लेते हैं कि सर घर पे कैसे होगा या फिर पॉसिबल है क्या, बच्चे करेंगे या नहीं करेंगे, मैम आप हमें बताइए कि सच में ये डिफिकल्ट है या इजी है? जो बाकी के जो बच्चे जो करना चाहते हैं लेकिन डाउट रखते हैं कि कैसे ये घर पे होगा, उनके लिए आप क्या कहेंगे?
एक्चुअली डाउट लेने की कोई भी जरूरत नहीं है, बहुत अच्छा है और हर एक बच्चा करना चाहिए, सच में बहुत अच्छा है।
यस, बरोबर, बहुत अच्छा है। ओके, अभी तो आपको थर्टीन डेज ही हुए हैं और आपने जो एक्सपीरियंस लिया है, हाँ बोलिए।
ग्यारह दिन में बहुत इम्प्रूवमेंट है में, तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा।
Yes yes yes, okay,
और उससे भी खुश है, मैं तो उससे भी खुश है बच्चों के ऊपर कि नहीं कुछ तो कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं।
हाँ <laughs> अच्छा कर रहे हैं। ओके, सो मैं आपको आ, फिर से कॉन्ग्रेचुलेशन करता हूँ। ओके, ईश्वरी है, GRANTH है कि आप अपने लाइफ में बहुत बड़ा काम करिए, बहुत कुछ बड़ा मैं चाहता हूँ कि आपसे ये महान कार्य हो और आप बड़े लेवल पे जाइए। ओके, इसी ब्लेसिंग के साथ हम यहाँ पे रुकते हैं और ऑल the best कि आप अपने एग्जामिनेशन में, मैं आपको कुछ चीजें बताऊंगा, मेरे साथ हमेशा टच में रहिए क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ जितना आप मुझसे टच रहोगे मैं आपको ज्यादा से ज्यादा देने की कोशिश करूंगा, ठीक है। सो इसमें आपका मैं भी चाहता हूँ कि बच्चों की लाइफ पूरी तरह से बदल जाए। ओके, सो ऐसा ही आपको मैं गाइड करते रहूंगा और मैं आपको फिर से thank you कहूंगा कि आपने समय देके ये किया है। मुझे लगता है कि आपका एग्जामिनेशन भी चालू है, है ना? आपका कुछ ओरल एग्जाम चालू है ना अभी?
यस।
ओके, वो उसमें आपने टाइम निकाला है, इंटरव्यू के लिए बहुत बड़ी ये है, लेकिन थर्ड एक्टिवेशन है आपके पास, स्टडी का कोई टेंशन ही नहीं है। So thank you very much lastly, और हम यहाँ पे खत्म करते हैं। यस मैम, बोलिए बोलिए बोलिए।
एक्चुअली सर मुझे बहुत, आप इतना अच्छा एक्सप्लेन करते हैं तो बच्चे बोर ही नहीं हो रहे, बहुत उनको वेट करते वो कि कब चालू होगा, कब स्टार्ट करेंगे टीवी पे देखने।
यस <laughs> कब स्टार्ट होगा?
तो आप बहुत अच्छा कार्य जो बहुत अच्छा कर रहे थे।
बरोबर, okay okay, thank you, thank you very much, thank you, thank you.
Thank you so much.
Okay okay, हम मिलना चाहेंगे आपको, हम पुणे में आएंगे तो डेफिनेटली आपको मिलेंगे, हमारे लाइव सेशन जब रहेंगे ना, सो, मैं जल्दी कोशिश करूंगा, कोरोना अभी खत्म होने के बाद लाइव आऊंगा तब हम मिलेंगे, ठीक है। तो एक लाइव एक्सपीरियंस आएगा तो हम आ, बात करेंगे, ठीक है। So thank you very much, हम यहाँ पे रुकते हैं,
Wait कर रहे उस दिन कर रहे।
वेट कर रहे हैं। Okay okay, I know. So यहाँ पे हम रुकते हैं। अगर Midbrain Activation आप जानते नहीं है, करना चाहते तो ये वीडियो जो है पूरा देखना है। Thank you very much, thanks.
आपको मैं बता रहा हूँ कि कैसे आप Midbrain Activation का किट लेके उसका बेनिफिट लेना चाहोगे, कैसे आप अपने बच्चों को ये चीज़ें सीख के उनकी लाइफ बदल देने वाले हो। सबसे पहली बात, ये काम कैसे करता है, बच्चों के लिए अमेजिंग प्रोग्राम है। आपके बच्चे आंखें बंद करके कैसे दिखाई देता है, ये सवाल का मैं थोड़ा सा इंटरनल चीज़ें बता दूं। आंखें बंद करके जब हम जीरो थॉट्स में होते हैं, शून्य विचार में होते हैं, आंखें बंद होती है, तब हम समाधि अवस्था में, Meditation में अंदर की चीज़ें हम विजुअलाइज करते हैं, देखते हैं। जैसे आंखें बंद करके हमें अंदर की चीज़ें दिखाई देती है, वैसे ही आंखें बंद है तो हमें बाहर वाली चीज़ें भी दिखाई दे सकती है। लेकिन इसके पीछे का जो साइंस है वो काफ़ी देर बाद पता चला और दो हज़ार तेरह में ये जब इंडिया में साइंस आया, जापान में इसका रिसर्च हुआ था और इंडिया में आया तो पीनियल ग्लैंड, ये पीनियल ग्लैंड से ये संभव है और बच्चे आंखें बंद करके देखने लगे। मैं पिछले छः साल से इसे सिखा रहा हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों के लेवल पे ये जो पावर है काफ़ी हाई होती है। जैसे बच्चे के अंदर विचार कम होते हैं, थॉट्स कम होते हैं, इस वजह से वो ध्यान में, जीरो थॉट्स में, समाधि में ईजीली जा सकते हैं। यस, आपके बच्चे के अंदर ये पावर ऑलरेडी पड़ी हुई है, लेकिन उसको हम देखते नहीं है और ये पावर अगर आपने डेवलप नहीं किया ये डल हो जाती है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, क्यों करना है, जब आंखें बंद होती है बच्चा रीडिंग करता है, जब वो आंखें बंद करके रीड करता है तो वो समाधि अवस्था में होता है और जब समाधि अवस्था में होता है, बुक को बंद भी कीजिए तभी भी वो उल्टा पड़ता है। यानी इतना अमेजिंग है, पिछले छः साल से इसके ऊपर इतना रिसर्च किया हूँ और बच्चे कोई कॉम्पीट नहीं कर सकता इन बच्चों से। थर्ड एक्टिवेशन खोलने के बाद नो कंपटीशन। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, मेरे ऊपर विश्वास रखिए। जब ये प्रोग्राम मैं ले रहा हूँ, बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिए, मैंने इसको सीखने के लिए काफ़ी समय दिया है, काफ़ी ट्रेनिंग्स लिया है। और आज अगर आप डिसीजन लेते हो तो आपको बस आज जो है प्रोग्राम इस किट को ख़रीदना है और ख़रीदने के बाद आपको जो है ये किट आपको हमारा लिंक मिलेगा, यूज़र आईडी पासवर्ड मिलेगा और ये वीडियो आप लाइफ टाइम एसेस कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, हम दो दिन का फॉलोअप देने वाले हैं। ये चिंता मत करिए कि ये बच्चों को घर पे कैसे आएगा, ये काफ़ी ईजी कंसेप्ट है, मैं आपको हेल्प करूँगा। हज़ारों बच्चों को हमने ये सीखा है, घर बैठे इसका अनुभव लिया है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आज अगर आप डिसीजन लेते हो तो तीन जो बड़े प्रोग्राम है, क्या कह रहा हूँ, तीन जो बड़े प्रोग्राम है आज आपको फ्री मिलने वाले हैं। सबसे पहला है रेकी। रेकी एक अमेजिंग साइंस है। जैसे आंखें बंद करके बाहर की दुनिया दिखती है, हमारी अंदर की दुनिया जब बच्चे देखते हैं तो जो बीमारी होती है वो हम देख सकते हैं और उस बीमारी को हम निकाल सकते हैं। ये प्रोग्राम मैंने बड़ों के लिए दिया है, पेरेंट्स भी होते हैं बच्चों के साथ, तो उनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। सेकेंड जो प्रोग्राम है रेकी से, मैं आपको बता दूं, पहले रेकी से कोई भी बीमारी हम ठीक कर सकते हैं विदाउट मेडिसिन। आपके बच्चे बीमार नहीं गिरेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट है चश्मा नहीं लगेगा, है तो निकल जाएगा, बच्चों को स्पेक्स की प्रॉब्लम ख़त्म होने वाली है। सेकेंड जो है एन एल पी, ध्यान से सुनिए, मिड ब्रेन करने के बाद एन एल पी सीखना ज़रूरी है। न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग, न्यूरो यानी ब्रेन, लैंग्वेज होती है मन की, जो भी देखते हैं फील करते हो और अनुभव होता है वही बाहर घटित होता है। एन एल पी के साइंस में हम दिशा देते हैं, जैसे बच्चों की टीवी की प्रॉब्लम है, बच्चा सुनता नहीं है, गुस्सा करता है, जिद्दी हो चुका है, राइटिंग स्पीड कम है, ये सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन एन एल पी है। और ये एन एल पी के प्रोग्राम आपको फ्री मिल रहा है। इसका जो फीस है वो काफ़ी हाई में लेता हूँ, लेकिन आज अगर रजिस्ट्रेशन किया तो आपको फ्री है। थर्ड जो हमारा अमेजिंग प्रोग्राम है, तीसरा memory power, ये जो प्रोग्राम है आज आपको फ्री मिलने वाला है। हमारे ग्यारह, बारह एंड थर्टीन ये जो तीन सेशन है मेमोरी के ऊपर है, और ये तीन सेशन जिन बच्चों ने किया है कितना भी बड़ा नंबर हो वो याद रखेंगे, कितने भी सारे वो क्वेश्चन आंसर एक बार पढ़ के याद रखेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि बच्चों की डिक्शनरी की डिक्शनरी के शब्द याद हो जाते हैं। जैसे मैं बोलूँ बोन का स्ट्रक्चर है दो सौ छः नाम, उसको याद रखना है तो कितना समय लगेगा, आप उसको रट्टा मारोगे तो आपको काफ़ी समय लगेगा, लेकिन मेमोरी टेक्निक सीखने के बाद उसको आप एक घंटे में याद रख सकते हो। इतना अमेजिंग ये प्रोग्राम है। यहाँ सीख के कितने सारे बच्चे हैं, जैसे Brijesh Kanan Guinness book record holder है, निश्चल नारायणा जो वंडर बॉय है, वर्ल्ड का सातवां अजूबा है, जिन्होंने मेमोरी के ऊपर ये चीज़ें सीख के काफ़ी कुछ अचीव किया है। मेरे दोस्त है जो लिम्का बुक ऑफ होल्डर है, ये सीख के उन्होंने काफ़ी सारा कैलेंडर याद रखा है, ये सीख के ये आपको मिलने वाला है। और सबसे इम्पोर्टेंट ये जो अनोखा प्रोग्राम है हमारा थर्टी डेज़ का, अगर आपको शक होता है या फिर आप विश्वास नहीं रखते हो सही कैसे होगा, तो आप मुझे देखने के लिए मेरा प्रोफाइल चेक कर सकते हैं, मेरे यूट्यूब चैनल पे विजिट कर सकते हैं और वहाँ पे देखिए मैंने बरसों से मैं उसके ऊपर वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। कितने सारे पेरेंट्स के टेस्टिमनी इस वीडियो के नीचे आप जाओगे तो आपको कितने सारे पेरेंट्स के अनुभव दिखेंगे, उन्होंने ये घर बैठे सभी ने सीखा है। तो आपके बच्चे कोई अलग नहीं है, वो भी कर सकते हैं, बस आपको विश्वास रखना है। चलो आप विश्वास नहीं रखते हो ना, चलो मैं खुद रिस्क लेता हूँ, आपको तीस दिन में Midbrain Activation आपके बच्चे आंखें बंद करके ना दिखाई दिया तो मैं आपको मनी बैक गारंटी दे रहा हूँ। यस, मनी बैक गारंटी, अभी तो रिस्क नहीं है। चलो ये वीडियो आप सेव कीजिए और ये मेरे शब्दों को ध्यान दीजिए। आज ही के आज बच्चों को करना है, लाइफ चेंजिंग प्रोग्राम है, बस डिसीजन लेना है, आज के आज एनरोल करना है। Thank you.
First दिन का ही यानी एक्सपीरियंस लिया वीडियो का, और वो वीडियो देख के फर्स्ट दिन में ही हम फॉलोअप में उनको तपस्या को दिखने लगा था। देखिए मैम जो है आ, उनको रोज जो है प्रैक्टिस करवाते हैं और जो फॉलोअप में जो हम बताते हैं उसको वो हंड्रेड परसेंट उसको यूज करके इतने सारे अमेजिंग रिजल्ट उन्होंने लाए। हम बात करेंगे तपस्या से। तपस्या, आप बताओ ये जो वीडियो कोर्स की जर्नी थी आपको कैसा लगा, ये एंजॉय किया आपने इस सेशंस को या कुछ बोरिंग था आपको, कैसे था?
हाँ, मुझे मुझे बहुत अच्छा लगा और मुझे बहुत एंजॉय हुआ।
ओके ओके,
और आपके जो वीडियो है डांस का सब मुझे पसंद है और Meditation भी मत पसंद है मुझे।
वाह वाह वाह। <laughs> तो तपस्या को सभी कुछ पसंद है, उसके वीडियोस भी आते हैं कि आंखें बंद करके ये किया है वो किया है। तो तपस्या, आप मुझे बताओ कि ये कोर्स करके आप में ऐसा क्या बदलाव आपने देखा कि पहले वो नहीं था, अभी मेरे अंदर ये चेंज है, ऐसा क्या क्या चेंज है बोलो।
चेंज है कि अ, मैं अ, दिन भर मोबाइल देखती थी ज्यादा, पर अब कम देखने लगी। मुझे जब मैं मोबाइल हाथ में लेती हूँ मुझे बोर होता है।
बोर होता है। <laughs> ओके, सो ये हमारा एन एल पी का पावर है।
<laughs>
हम न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग, बच्चों की प्रोग्रामिंग करते हैं कि मोबाइल टीवी देखने से मुझे बोर फील होता है, और ये हम सबकॉन्शियस के लेवल पे उनकी प्रोग्रामिंग करते हैं। अभी मोबाइल वगैरह छोड़ दिया है, है ना तपस्या मैम? आप मुझे बताइए।
सर उसकी कंसंट्रेशन लेवल भी बहुत ये हो गई है। अभी वो कंसंट्रेशन से सब पढ़ती है और लर्निंग बहुत फास्ट हो गई उसकी।
हाँ हाँ हाँ,
मतलब पहले राइटिंग में उसको बहुत बोर लगता था, पर राइटिंग भी अच्छी करती है, फास्ट लर्न लर्निंग करती है।
लर्निंग हम्म
एक्चुअली मुझे क्वांटम रीडिंग में ज्यादा इंटरेस्ट था, Midbrain Activation के अ, तो पहला स्टेप है, पर आपने बोला था सर कि क्वांटम रीडिंग बहुत इसमें डीप है, तो कुछ कुछ बच्चों का ये होता है।
या या या
तो मैंने देखा कि अ, क्यों ना हम तपस्या पे ये आजमाएं।
हम्म
तो मैंने उसको सिर्फ अ, रात को जब मैंने आपको फोन किया था सर फ्लिपिंग का ये करूँ क्या, तो आपने बोला था कि करो, तो मैंने एक बुक दी थी फ्लिप करने को, और आपने बोला था सिर्फ वो इमे, इमेजेस देखती है क्या देखो।
यस या यस बरोबर,
तो मैंने सिर्फ उसको फ्लिप करने को बोला, उसने मिड ब्रेन को दिखाया और फ्लिपिंग के बाद अ, उसने इमेजेस जैसे बुक में थे वैसे उसने सेम बताए।
हाँ हाँ हाँ, हम्म
It was just unbelievable कि मैं, उसके पापा भी दंग रह गए कि ऐसे कैसे हो सकता है, without seeing the book, without seeing and reading the book, how she can do like this.
same बताएं। <laughs> या हाँ हाँ या बरोबर, या yes या या
So that was a very मतलब बहुत ड्रास्टिक था।
मिरेकल्स। या जब मैं भी इसको पहली बार देखा था I was all shock कि ये कैसे मुमकिन है।
Yes
It is something कि बियॉन्ड साइंस है, आ, ये हम नहीं समझ सकते और मैं भी इसको नहीं जानता हूँ ये कैसे होता है, लेकिन ये चीज है हमारी आज्ञा चक्र और इमेजिनेशन और ब्रेन के अंदर अनलिमिटेड शक्तियां है, शायद हम उसको यूज नहीं करते हैं।
yes yes.
हमारे साथ ऐसा एक बच्चा है जिसने Midbrain Activation को एक ही दिन में, मैं क्या कह रहा हूँ, फर्स्ट डे में ही एक्टिवेशन किया है, जिसका नाम है वेदांत। मैं चाहता हूँ कि इसका आप स्वागत करें जोरदार क्लैप बजा के। वाह वेदांत! वेदांत के सभी जो रिजल्ट पता है, और आपको कैसे स्टार्ट में पता चला, आपने कहाँ पे देखा ये जो Midbrain Activation, या फिर कैसे आपको मालूम हुआ?
हाँ। अ, मैंने ये फेसबुक पे देखा थर्ड आई एक्टिवेशन का कोर्स, इसीलिए मैंने आपको कॉल किया और वहां से हम लोगों ने शुरू किया।
ओके, अच्छा, ओके, यस। तो मैम जो है आ, मुझे मैम आप टीचर हैं है ना, आप स्कूल में as a teaching करते हैं, और मैम का एक डाउट था कि बच्चे का होगा या नहीं होगा, तो मैम को मैंने कहा कि मैम आप कीजिए, फुल कॉन्फिडेंस के साथ कीजिए, और बच्चे का रिजल्ट यहाँ पे आते हैं, और उनको काफी सारी चीजें बताई कि हम इस कोर्स के साथ साथ और भी कई चीजें सिखाते हैं।
yes yes.
आपने कैसे क्या सोच के डिसीजन लिया था करना है?
Uh, मैंने पहले भी ये खेड़ में देखा था, मतलब रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में, कि बच्चे ऐसे करते हैं, उनका थर्ड आई एक्टिवेट हो जाता है और उसके बाद वो जो है वो देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, उनके जो सेंसरी ऑर्गन्स है वो डेवलप हो जाते हैं।
हाँ, yes, hmm
इसीलिए मैंने उसको एनरोल किया and I am seeing very good results in five days.
yes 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 या अभी उनके पांच ही दिन कंप्लीट हुए। हमारा वो वेदांत है, वो स्मेल लेके एक छोटा सा अनुभव मैं शेयर करना चाहूंगा। वेदांत जो है फर्स्ट दिन में ही रीडिंग किया उसने। एक्चुअली काफी सारे जो बच्चे हैं जब ये Enrol करते हैं तो उनको पहले दिन में कलर आइडेंटिफिकेशन और बड़े बड़े लेटर दिखाई देते हैं, लेकिन जब मैंने फॉलोअप लिया तो उसमें देखा कि वेदांत जो है बुक के बुक रीड कर रहा है, ठीक है।
Yes, yes.
और भी वो कई चीजें हैं वो करने वाला है, यहाँ पे भी हम लाइव भी करेंगे।
जी हाँ।
मैम मुझे बताइए, मिड ब्रेन करने के बाद जो है अभी आंखें बंद करके दिख रहा है, तो इसके साथ साथ ऐसे क्या अलग कोई नए चीजें हैं जो वेदांत में वो नहीं थे, अभी पांच ही दिन हो गए हैं, तो ऐसे कुछ चेंज आपने क्या देखा है वेदांत में?
आ, पांच दिन में मैंने देखा है कि वो जल्दी उठता है और Meditation करता है, सुबह उठ के नहाने के बाद झट से Meditation के लिए बैठता है और थोड़ा सा मुझे लगता है शांत हो गया है एज कंपेयर टू अर्लियर।
यस,
मुझे लगता है कि वो थोड़ा सा शांत हो गया है और मोबाइल मतलब वो जो ज्यादा यूज करता था अब वो थोड़ा कम यूज करता है।
ओके, लग रहा है कम कर रहा है, ओके नाइस। तो ये सभी पेरेंट्स की शिकायत होती है कि मेरा बेटा मोबाइल देखता है, टीवी देखता है, या फिर लेट उठ जाता है, या फिर अभी तो फिलहाल जो है मैम स्कूल जो है ऑनलाइन है।
हाँ जी।
मैं चाहूंगा कि जब स्कूल खुल जाएगी ना और उसके जो भी एग्जामिनेशन रहेंगे वो आउट ऑफ स्कोर ही लेगा। सबसे बड़ी बात और सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा आज्ञा चक्र, और इसके पास जो बड़ी पावर है वो है मेमोरी, कंसंट्रेशन एंड इंट्यूशंस। ये तीनों पावर बहुत बढ़िया है। ये तीन पावर जो है बच्चों के एक्टिवेशन होती है और वो रिजल्ट पढ़ाई के मामले में ये हो जाता है। और आज हमारे साथ एक ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने Midbrain Activation किया और उनको आज आंखें बंद करके दिख रहा है, जो मुंबई से बिलोंगिंग है, विरार से है। सर आपको कैसे पता चला Midbrain Activation, ये जो कंसेप्ट है, बच्चे आंखें बंद करके देखते हैं, ये आपको कैसे पता चला? किसने आपको बताया ये चीजें?
मेरे जीजा जी है विरार में
हाँ, यस,
भोईर करके, उन्होंने बताया कि आप का वीडियो वीडियो देखा था आपका उन्होंने, तो उन्होंने बताया कि आप ये करके देखो, आपके लड़के भी पढ़ाई में होशियार होंगे।
हाँ, अच्छा, या ओके, हाँ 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 हाँ। तो आप मुझे बताइए सर, जब आपने पहली बार देखा या उन्होंने बताया तो आपको विश्वास था कि सच में ये काम करेगा, आंखें बंद करके दिख जाएगा, ऐसा आपको लगता था?
हमारे पहली बार मेरे को नहीं विश्वास था, मगर उन्होंने मेरे को वीडियो दिखाया आपका।
हाँ
आपका वीडियो देख, देखने के बाद मेरे को लगा मेरी भी लड़की जब कमजोर थी तो कर सकती है, ऐसा मैं सोचा।
हाँ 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 बरोबर। यस, ये सभी को कहना चाहूंगा कि मयंक और आर्या ये दोनों भी अभी रेगुलर हमारा जो वीडियो कोर्स है वो कर रहे हैं और डेलीगेटली यानी वो हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं और उनको अभी आंखें बंद करके दिख रहा है। आंखें बंद करके उसको क्या क्या आता है?
उसे आंखें बंद करके अ, पढ़ना आता है।
हाँ,
अ, सब कुछ अ, जो हम उसको बोलते हैं वो सब कुछ वो बोलती है।
बोलती है,
जो हाथ में है वो सब, हाँ सब करती है।
सब कुछ बता देती है। Very nice. इनका कोर्स है उसमें से अभी कौन सा देखा आज आपने?
Eleven.
Eleventh, okay, eleven day यानी ग्यारह दिनों में आप मुझे बताइए सर या मैम कि बच्चों में आपने क्या बदलाव देखे हैं, उनके स्वभाव में, उनके जो भी कुछ चीजें आपने अनुभव किया कि ये अकरा ग्यारह दिन में उनके अंदर ये चेंज आए हैं, ऐसे क्या क्या चेंज हो सकते हैं?
आर्या में बहुत बदलाव हुए हैं।
बदलाव हुआ है, क्या बदलाव हुआ है सर? हमें थोड़ा सा, हाँ
आर्या अभी सब सुनती भी है, घर में सब सुनती है, पहले ज्यादा सुनती नहीं थी, अभी सब सुनती है।
यस यस यस, सुनती नहीं है, हाँ
हाँ, और जो बोलेगा वो करती है।
वो करती है। ओके, इनका मैं पूछना चाहूंगा ये क्वेश्चन मैं नॉर्मली जब इंटरव्यू लेता हूँ हमेशा ये क्वेश्चन पूछता हूँ, इनका टीवी मोबाइल देखना कम हुआ है क्या सर कोर्स के दौरान? जब हम ग्यारह दिन का जर्नी कर रहे हैं, टीवी मोबाइल का क्या है?
अभी ग्यारह दिन हो गया टीवी और मोबाइल देखते ही नहीं है, खाली टीवी पे अपन अपना जो एक चल रहा है वही देख रहे हैं।
देखते ही नहीं, कोर्स है। अच्छा अच्छा, इससे पहले देखते थे टीवी ज्यादा कुछ ऐसा?
इससे पहले देखते थे टीवी,
वो रिमोट ही नहीं छोड़ती थी पहले।
रिमोट छोड़ते नहीं थे दोनों।
<laughs> देखिए सभी यहाँ पे सुन सकते हैं, आर्या जो रिमोट ही नहीं छोड़ती थी और आज उसने पूरी तरह से ग्यारह दिन टीवी नहीं देखी है। तो ये सबसे बड़ा बदलाव है जिससे हम कह सकते हैं कि ये जो एक्सरसाइज है Meditation से ये मुमकिन है। तो मैं सभी से कहना चाहूंगा यहाँ पे कि जिनको भी अपने बच्चों को टीवी और मोबाइल से छुटकारा चाहिए ना, तो it is amazing programme जो सर ने आपने अनुभव लिया है। हमारे स्टूडेंट है जो फॉरेन कंट्री से बिलोंगिंग करते हैं, यस बांग्लादेश से है, और मैं बताऊं कि इन्होंने हमारा ऑनलाइन Midbrain Activation का वीडियो कोर्स किया है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मेरा नाम है मुबीन।
मोबीन है। मोबीन, आप कहाँ से हो, कौन से सिटी से हो? You are in which city?
मैं हूँ बांग्लादेश से और यहाँ पर एक सिटी है सावर ढाका, हम वहाँ पर रहते हैं।
हाँ, अरे वाह, ग्रेट ग्रेट ग्रेट। आप मुझे बताएं मैम, आपको Midbrain Activation के बारे में कैसे पता चला, कहाँ से आपने देखा इसको, कहाँ से आपने जाना?
कहाँ से पता चला मिड ब्रेन के बारे में?
Midbrain activation के बारे में पहले मैं मेरा हस्बैंड मेरा हस्बैंड मेरे को इंट्रोडक्शन इंट्रोड्यूस किया, लेकिन इससे पहले हम लोग Meditation करते था, बस meditation every five days, five times a day we we should do the we would do the meditation.
हाँ, अच्छा अच्छा, वाह,
पर उसके बाद मेरे हस्बैंड ने मेरे को बोला, आपका नंबर दिया, बोला ये इस इंसान को कांटेक्ट करो, ये मिड ब्रेन एक्टिवेशन सिखाता है, ये करने के बाद इंसान थर्ड आई से यानी पीनियल ग्लैंड से देख सकता है।
अच्छा,
तो मैं तो मेरे को विश्वास नहीं था, मैं तो अच्छा ओके ठीक है मैं ये करेगा, मैं कांटेक्ट, फिर मैंने आपको कांटेक्ट किया, उसी ने मेरे को नंबर दिया, उसके अब्बू ने, मेरा हस्बैंड ने।
अरे वाह, ओके। तो आपको यू अच्छा अच्छा, तो आपने यूट्यूब पे देखा और यूट्यूब पे देखने के बाद आपने हमें कांटेक्ट किया। घर में कितने दिन के बाद आपके मोबिन को दिखाई देने लगा? कितने दिन बाद आप?
तो एक एक सप्ताह जब मैंने किया Meditation, विद इन एक सप्ताह जब Meditation किया तो सिक्स दिन में मैं जब मैं उसको कलर दिखाता था, जब भी Meditation करता मैं उसको कलर इंट्रोड्यूस करता था अबाउट the colours, तो वो मेरे को बोलता था कि ये कलर ये कलर, लेकिन मेरे को विश्वास नहीं होता था।
हाँ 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 हाँ,
I would not, because I would not believe it.
अच्छा,
तो मैं बोलता था कैसे देखो, कैसे हो सकता है?
हाँ हाँ हाँ,
मैं बोला आप सचमुच बोल देख सकते हो? वो बोलता था हाँ मैं देख सकता हूँ। After within one week you were able to recognize the colors, then recognize the alphabets A B C.
बरोबर, yes yes,
I made some cards, मैंने थोड़ा कार्ड बनाया था, उसके ऊपर नंबर और ए बी सी लिखा, वो रिकॉग्नाइज करता था, लेकिन मेरे को विश्वास नहीं होता था, विश्वास नहीं होता था, यानी ऐसे कैसे हो सकता है।
okay, हाँ हाँ,
तब मैंने उसको पूछा कि आप सचमुच देख सकते हो बंद आँख से?
अच्छा,
वो बोलता हाँ माँ मैं देख सकता हूँ। मैं बोला तुमको कैसे अनुभव होता है?
हाँ हाँ,
बोलता मेरे को इधर वो रंग आता है, उसका कलर आता है, और फिर वो जो अल्फाबेट है उसका ये उसको अल्फाबेट वो सामने ऐसे ये होता है, प्रकाश हो जाता है।
बर प्रकाश हो जाता है।
फिर मैंने उसको कॉटन देख के फिर मैंने खुद ट्राई किया सर, मैंने खुद ट्राई किया कि नीचे से देख सकता है कि नहीं, तो मैंने ट्राई किया, फिर मैं खुद बंद करके देखा कि नीचे से कब जब हम लोग कॉटन कुछ देता है तो कोई कुछ भी दिखाई नहीं देता है, you can not see anything, it's completely blank, it's dark.
अच्छा, आपने भी, हाँ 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 हाँ, बरोबर, हाँ हाँ हाँ,
But this is like, it's very surprising, like unbelievable that we can see with the with closed eyes.
बरोबर, yes yes yes,
It's very exciting.
या या,
लेकिन Midbrain Activation करने के बाद, Meditation करने के बाद उसका कॉन्फिडेंस बढ़ गया है, Brain Power बढ़ गया है, and he is not lazy like before.
अच्छा,
और जो भी पढ़ता है याद रखता है, तुरंत याद रख सकता है।
ओ
पहले याद नहीं रहता था, भूल जाता था। It would take time for him for the lesson, but now it's improve, too much improvement is there in his in his studies.
बरोबर। अभी देखो कितने सारे पेरेंट्स है वो आपने लगभग आपने कई इंटरव्यू देखे होंगे, मैं हमेशा कहता हूँ मेमोरी बढ़ती है Midbrain Activation से। सबसे पहला अगर कोई फायदा Midbrain Activation का है वो है मेमोरी, स्मरण शक्ति के ऊपर काफी मात्रा में बच्चों की बढ़ जाती है, मेमोरी बहुत इंप्रूव होती है। सर, इतना डेवलपमेंट बच्चों का हुआ है। सार्थक हमारे साथ है, उनके पेरेंट्स हमारे साथ है, वो आज आपके साथ जुड़ने वाले हैं, बात करने वाले हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि सार्थक जो है कंटेंट रीडिंग मानो फ्लिप करके किताबें भी पढ़ रहा है। आपका नाम बताइए, आप कौन से स्कूल में पढ़ते हो वो भी बताइए, और आपका।
मेरा नाम मेरा नाम सार्थक संतोष मिसाळ है।
अच्छा,
मेरे स्कूल का नाम सार्थक, मेरा स्कूल का नाम जेडपी प्राइमरी स्कूल सौंदाला है। मैं भेंडे में रहता हूँ, तालुका नेवासा, जिला अहमदनगर।
चलो भेंडा कहाँ? ओके, सो ये भेंडा मानो अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र यहाँ का है पढ़ने की। आ, सर मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आपको कैसा पता चला मिड ब्रेन के बारे में, Midbrain Activation जो साइंस है इसके बारे में आपको कैसे पता चला? मैम आप भी बताएं।
हमने यूट्यूब पे आपके वीडियो देखे, ऐसे मैं सर्च कर रहा था तो Midbrain Activation का कोर्स के बारे में आ, मुझे पता चला और बहुत सारे बच्चे देखे जिनका मिड ब्रेन एक्टिव हुआ था और वो कैसे एक्टिविटीज कर रहे थे।
हाँ हाँ, चलो
तो हमें भी ऐसा लगा कि हम हमारे बच्चे का ये कोर्स जरूर करेंगे। आपसे संपर्क किया और फिर ये कोर्स ज्वाइन किया।
ओके। सार्थक के पेरेंट जो है एज अ टीचर उनका प्रोफेशन है, वो स्कूल में पढ़ाते हैं बच्चों को, टीचर हैं। ऑनलाइन जो कोर्स है, वीडियो कोर्स है, वो किया। उस करते समय आज सार्थक को कितने दिन बाद आंखें बंद करके दिखाई देना शुरू हुआ?
तीसरे दिन उसकी आंख खुल गई और वो रीडिंग करने लगा।
अच्छा,
मानो छोटे छोटे alphabets, small letters, capital letters, one to हमने फिफ्टी तक नंबर लिए थे।
हाँ, okay,
वो मराठी में कुछ लिए थे, कुछ इंग्लिश में लिए थे नंबर्स उसके।
अच्छा, हाँ,
तो वो ऐसी आंखें बंद करके वो बता रहा था।
ओके ओके,
पहले हमें विश्वास नहीं हुआ कि शायद इसे नीचे से दिख रहा है कि आंखों पे पट्टी है, लेकिन जो साइड में थोड़ा डिस्टेंस रह जाता है ना, उससे दिखाई देगा शायद, ऐसे लग रहा था।
हाँ हाँ हाँ,
लेकिन बाद में हमने कॉटन लिया, कॉटन भी लगाया उसके अंदर फिर, और दो तीन से लगाई, फिर फिर भी वो पढ़ने लगा।
बरोबर, हाँ हाँ हाँ, अच्छा, ओके ओके, अरे वाह,
पहली बात तो ये है, जब सर ने और हमने ऑनलाइन यूट्यूब पे जो देखा ना वीडियो, हमें भी विश्वास नहीं था।
हाँ हाँ, बरोबर,
और मेरा बेटा जो ज्यादा चंचल है ना, वो कम हो जाए, सिर्फ हमें इस रिजल्ट की अपेक्षा थी कि हाँ उसका जो खुद इंस्पायर होकर नहीं कर रहा था ना, तो वो करे।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ, बरोबर,
ये थर्ड आई की तो उम्मीद नहीं थी सच में।
अच्छा,
लेकिन सर भी बोल रहे थे कि ना वो सिर्फ एक जगह पे ज्यादा देर तक बैठे, चंचलता उसकी कम हो जाए तो भी हमें रिजल्ट आएगा, समझो खुश हो जाएंगे हम।
हाँ, बरोबर, रिजल्ट आएगा, बरोबर,
लेकिन बाद में उसका थर्ड आई जो ओपन हुआ और उसने जो हमारे सामने जो चमत्कार बोलो वो जो दिखाया ना, तब हमें पूरा यकीन हुआ कि सच में इसकी थर्ड आई ओपन हुई है और वो पढ़ रहा है सब कुछ।
हाँ हाँ, बरोबर, बरोबर,
हमने दो दो पट्टियां उसके आंखों पे लगाई, उसके नीचे कॉटन भी लगाया और फिर देखा तो फिर हमें भी मालूम पड़ा कि वो सच में देख रहा है।
अच्छा, हाँ हाँ, बरोबर, बरोबर,
उसको सब कुछ दिख रहा है, वो लेटर्स भी पहचानता है, कलर पहचानता है, और पाव के नीचे नीचे भी यदि हमने
हाँ हाँ, अच्छा, केयर
कुछ कार्ड वगैरह डाले तो वो भी वो पहचान सकता है।
रखे, अरे वाह, यानी पैर से भी वो रीडिंग कर रहा है। हमारे साथ एक ऐसे स्टूडेंट है जिन्होंने Midbrain Activation करके आज जो है उनके अंदर काफी डेवलपमेंट आया है। एक साल पहले उन्होंने Midbrain Activation का लाइव ट्रेनिंग लिया था, आज जो है Midbrain Activation को वो डेली मुझे वीडियोस भेजते हैं। सर एक्चुअली सर मुझसे जुड़े हैं, उन्होंने फ्रेंचाइजीज भी लिया है, यानी उन्होंने लॉकडाउन में काफी सारे बच्चों को भी ट्रेन किया है। और मैं जरूर कहूंगा कि आज ये वीडियो आप देख रहे हो तो ये आपकी लाइफ बदल देने वाला है। सर आपको कैसे पता चला कि Midbrain Activation जैसा साइंस या फिर ऐसा कोर्स होता है, आपको कैसे पता चला था? आप क्लास लगाने से पहले आपको
एक्चुअली सर मैंने आपका यूट्यूब पे एडवर्टाइजमेंट देखा था सर आपका, आपके बहुत सारे उधर वीडियो थे और वीडियो देखने के बाद मुझे मेरे माइंड में तो एक ख्याल आया, लेकिन हमारे भी बच्चे का नहीं क्या कौन पढ़ना पढ़ना जरूरी है, इसलिए मैंने आपका एक बार वीडियो भी यूट्यूब पर देख रहा था।
ओके या हाँ हाँ यस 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 हाँ हाँ
लेकिन एक दिन ऐसा हुआ मेरे माइंड में ऐसा ख्याल है ना सीखना चाहिए, लेकिन आठ दस दिन में वो आपका फेसबुक पर मैंने ऐड देखा और तुरंत मैंने आपको कांटेक्ट किया।
हाँ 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 यस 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 यानी Okay okay great great. से पूछेंगे नंदिनी, इस प्रोग्राम का जब आपने अनुभव लिया तो आपको कैसा लगा? Midbrain Activation का कोर्स आपको कैसा लगा नंदिनी? आपने कैसा?
बहुत ही अच्छा था.
अच्छा,
अ?
क्या क्या उसमें अच्छा लगा आपको?
पहिल्यांदा स्टडी करायला पहिल्यांदा स्टडी करायला खूप कंटाळा यायचा, पण जेव्हा का नाही ते Meditation करायला लागले तेव्हापासून म्हणजे असं स्टडीमध्ये ही हे यायला लागलं, असं उत्साह करू वाटायला लागली.
हाँ, उत्साह यायला लागला। ओके ओके, नंदिनी बता रही,
एंजल थेरपी सांगितली,
हाँ ओके ग्रेट, नंदिनी बता रही कि
एंजल थेरपी सांगितली, छान येतं आणि असं पटकन लिहून झाला, पटकन लिहायला म्हणजे हेल्प होती त्याने.
अच्छा अच्छा, Okay nice nice nice. गांव से जुड़े हैं, आ, हिंदी थोड़ी आती नहीं है, मराठी में बता रहे हैं कि हमें पढ़ाई में जब करते हैं तो उत्साह आता है और पढ़ाई करते समय जो एंजॉय है वो अलग ही लेवल का है। Yes great. Meditation करने का सबसे बड़ा बेनिफिट है, हम आज्ञा चक्र के ऊपर काम करते हैं। हमारा जो थर्ड आई चक्र है उसका कार्य है मेमोरी, इंट्यूशंस, कंसंट्रेशन, ये पावर बढ़ती है बच्चों की। सर आपको क्या बदलाव दिखा नंदिनी में? तुम्हाला काय वाटलं नंदिनी में, क्या आपने चेंज देखा यहाँ पे? जब आप एक साल से नंदिनी रेगुलर प्रैक्टिस कर रही है, आपके काफी सारे वीडियोस में मुझे मिलते हैं कि नंदिनी ये किया वो किया, मैं काफी पेरेंट्स को भी वो फॉरवर्ड करता हूँ, तो आप में ऐसा क्या चेंज देखा है नंदिनी में?
Midbrain activation करने के बाद?
एक्चुअली सर पहले अ, पहले उसका थोड़ा कॉन्फिडेंस भी थोड़ा कम था, कॉन्फिडेंस उनमें अभी कॉन्फिडेंस पूरी तरह कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस आया है उसके।
हाँ, अरे वाह, this my one of the favourite student की इसने Midbrain Activation में इतनी मास्टरी की है, इतनी मास्टरी की है कि इसके साथ कोई कंपटीशन नहीं कर सकता है। ऐसा बच्चा जो स्कूल में हमेशा फर्स्ट आता है, ऐसा बच्चा जो अपने मम्मी पापा का हर एक कहना मानता है, उनके मम्मी पापा कहते हैं कि हमारे जैसा बच्चा मानो कि उनका जो उनके तरफ देखने का, अपने बच्चों की तरफ देखने का नजरिया पूरा अलग है। और मैं कहता हूँ कि it is something कि वो रोल मॉडल जैसा है। ऐसा एक शख्स हमारे साथ है, तो मैं चाहता हूँ कि आप जिस इस प्रोग्राम को देख रहे हैं तो जोर से क्लैप बजानी है, welcome करना है। We have one of the favourite my student and his name is Kedar. तो केदार के लिए जोरदार क्लैप कीजिए। वाह वाह केदार, बोलिए सर।
जी हाँ, मेरा नाम ज्ञानेश्वर रामपुरकर है।
हाँ
मेरा नाम ज्ञानेश्वर रामपुरकर है।
हाँ हाँ, आप कौन से सिटी से हो? आवाज क्लियर आ रही है।
औरंगाबाद से ही हूँ मैं।
अच्छा, औरंगाबाद से।
जी हाँ, मैं औरंगाबाद औरंगाबाद महाराष्ट्र से हूँ।
अच्छा अच्छा,
गारखेड़ा परिसर में रहता हूँ। मेरा प्रोफेशन जो है, मैं एक प्राइवेट जॉब करता हूँ।
Okay, nice nice,
जी हाँ, और मेरा जो लड़का है इसका नाम है केदार रामपुरकर। ये अभी M I T high school संस्था में पढ़ रहा है, नाइन्थ स्टैंडर्ड में अभी वो पढ़ रहा है।
वाह। आपको कैसे पता चला था और आपने कैसे सोचा था कि हम इसका करने के बाद कैसा फायदा होगा? आपके पहले माइंड में ये कैसे आया था कि Midbrain Activation क्लास हमें लगाने, आपको कैसे पता चला Midbrain Activation के बारे में?
जी हाँ, बताना चाहूँगा कि मोबाइल पे जो है नेट में सर्च करते करते एक दिन मैंने ढूंढ लिया था कि Midbrain Activation ऐसा कुछ वीडियो है, उसके कोर्सेस है।
ओके,
तो उसमें देख देखा था मैंने कि बच्चे के स्किल उसमें क्या क्या बढ़ते हैं, कॉन्फिडेंस कैसे आता है।
हाँ हाँ,
तो जब से मुझे पता चला था फिर
उसका आंखें बंद करके कितने दिन आया था, कितने दिन के बाद उसको आया था दिखना?
जी हाँ, ये आप, आपके क्लास में जब ज्वाइन किया था तो लगभग दो ही दिन में उसका जो है third eye activation हुआ था, जो कि उसमें प्रैक्टिस करके भी मैंने जैसा गाइडेंस दिया है तो करके दो दिन में एक्टिव हुआ।
बरोबर, हाँ। तो आप मुझे बताइए सर, आप Midbrain Activation करने के बाद आपको बस आंखें पट्टी बांध के इतना ही फायदा हुआ कि केदार के अंदर और भी कई इंप्रूवमेंट आए, कुछ चेंज उसके अंदर आया? तो ऐसे कौन से कौन से चेंज हो सकते कि आपने देखे? अभी ढाई साल हुए आपको Midbrain Activation करने के बाद, तो केदार के अंदर ऐसे कौन से कौन से बदलाव आपने देखे हैं?
क्या क्या बदलाव आपके देखे?
या उसमें तो बहुत सारे बदलाव हुए, जो कि जो कि पहले समझो उसको बाहर कहीं बात करना हो तो वो शर्माता था, अगर कोई पढ़ाई करना हो तो पढ़ाई में थोड़ा उसको डर लगता था, कोई सर टीचर कुछ बोले तो उसको थोड़ा बुरा लगता था।
बरोबर, हाँ हाँ हाँ,
तो फिर जब से ये कोर्स किया है तब से उसका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ गया है, कैसे किसको बात करना है उसका भी उस मैनेजमेंट पता चल गया है। तो इस तरह से कोर्स करके ही उसने प्रोग्रेस हासिल किया है।
प्रोग्रेस हो गया। Great great great. कि आपका नाम क्या है पूरा, आप कहाँ से हो, आप कौन सी कक्षा में पढ़ते हो और आपने जो है आपके बारे में थोड़ा कुछ सभी को बताओ।
सर मेरा नाम यश शैलेंद्र नौसुपे है।
या
मैं पुणे वाकड़ इधर रहता हूँ।
था यश के पापा उनके साथ हैं। सर आपने कैसे देखा था, कैसे पता चला था मेरे बारे में कि ऐसा एक कोर्स होता है, या फिर ये भी बताइए कि आपने कैसे विश्वास रखा हमारे ऊपर कि सच में ये काम करेगा, तो आपके दिमाग में क्या आइडिया आई थी ये करने से पहले, कोर्स करने से पहले?
मैंने एक बार देखा था ये आपका जो कोर्स है, पूना में हो गया था, आपका लाइव कोर्स हो गया था।
हाँ बरोबर, अच्छा,
मेरे फ्रेंड है एक, उनके लड़के ने ये बोला था कि ये कोर्स ऐसा ऐसा है, मैंने खाली सुना था ये, लेकिन देखा नहीं था।
हाँ सुना था, यस यस,
और एक टाइम ऐसे ही मैं फेसबुक के ऊपर आपका देखा मैंने, वहां पर आपका आया था कि अगर आपके लड़के करना चाहते हैं तो आपका नंबर भेज दीजिए, तो आप मुझे कांटेक्ट करेंगे।
ओके यूट्यूब, हाँ हाँ हाँ, कांटेक्ट में गए,
और दो दिन के बाद आपका मुझे फोन आया कि अगर आपका आप इंटरेस्टेड है तो ऑनलाइन आप कर सकते हैं करके।
यस यस यस, कर सकते हैं। आपने घर बैठे किया है, कितने दिन बाद इनको आंखें बंद करके दिखाई देना शुरू हुआ था? कितने दिन?
चार या पांच दिन के बाद ही चालू हो गया था।
ओके, चार या पांच दिन में उनको आंखें बंद करके दिखना शुरू हुआ था। तो यश, आप मुझे बताओ, आपने कोर्स किया है, आज आपको आंखें बंद करके दिखता है, तो आप ऐसे कौन से कौन सी चीजें अब तक आपने किया है जो आंखें बंद करके एक नॉर्मल बच्चा नहीं करता है, जो आप आज आंखें बंद करके करते हो, ऐसी क्या क्या चीजें हैं जो आपने अभी तक किया है?
मैं ड्राइंग कलर कर सकता हूँ, रीडिंग कर सकता हूँ, लिख सकता हूँ और सब मतलब सब पहचान सकता हूँ, सब कुछ कर सकता हूँ।
वाह, नाइस। रीडिंग कर सकते हो, लिख सकते हैं, ओके, सब कुछ कर सकता है। वाह, very nice Yash, again congratulation की आप जो है आपकी थर्ड आई ओपन हो गई है और काफी जल्दी हो गई थी और वो सभी चीजें आपको आ रही है। मैं नेक्स्ट सवाल उनके पापा से पूछना चाहूंगा। सर, आपने ये कोर्स किया, आपने जो अनुभव लिया है, तो आपको अपने बच्चों के अंदर क्या क्या चेंज आपने देखा है, कोर्स जो भी आपने किया है, क्या बच्चों में इम्प्रूवमेंट हुआ है, ये सभी को आप बता सकते हैं कि क्या क्या आपने चेंज देखा है बच्चों में?
चेंज यानी कि थोड़ा वो पहले जो मस्ती वगैरह ज्यादा करता था वो अभी कम हो गया है सब।
हाँ, कम हो गया।
और घर में काम थोड़ा कम, काम हमारे सुन रहा है वो, यानी कि एक आधा काम उसको बोलेंगे हम लोग तो वो इमीडिएटली करता है।
अच्छा,
और टीवी देखने का थोड़ा सा कम हो गया, कार्टून वगैरह जो ज्यादा देखता था।
बरोबर, कम हो गया। अरे वाह, नाइस नाइस। पहले के जमाने में क्या होता था कि हम खेल में या फिर फिजिकली जो चीजें होती है उससे हम ज्यादा जुड़े थे, लेकिन अभी जो पूरा डिजिटल हो रहा है, आज स्कूल्स भी डिजिटल हो गए या फिर घर पे बैठे होते हैं, उनका काफी वक्त ये होता है, तो वहां पे डिस्ट्रैक्शंस काफी है और उस डिस्ट्रैक्शन को बचने के लिए हमें Meditation करना जरूरी है, क्योंकि Meditation करने के बाद अगर हमारे विचार कंट्रोल है तो हम लाइफ में अच्छे डिसीजन ले सकते हैं, हम पढ़ाई में बेहतर हो सकते हैं और गलत आदतें जो होती है ना वो हमें नहीं लग सकती, क्योंकि मन कंट्रोल है। तो Meditation करना हमेशा जरूरी है। और आपने ये भी देखा हेल्थ भी हमारी अच्छी होती है Meditation करते समय। हमने रेकी का भी प्रोग्राम आपको बताया है।
अगर कोई कर सकता है तो मैं क्यों नहीं, क्या है उनमें ऐसा जो मुझ में नहीं। झांक ले अपने भीतर खुद से आ पूछ ले, कैसी चाहिए जिंदगी खुली आंखों से देख ले। मुट्ठियों को भींच गए, सांसों को खींच गए, मुट्ठियों को भींच गए, सांसों को खींच गए, सबसे टकराने को, शिखर पर जाने को मैं तैयार हूँ, मैं तैयार हूँ, मैं तैयार हूँ।